नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Av box office में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की 2021 में आने वाली much awaited film Bell Bottom के बारे में। जी हां दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बॉलीवुड और साउथ की बेहतरीन और दमदार अपडेट पाने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारी न्यूज की तरफ, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों अगर हम बात करें 2021 में आने वाली much awaited film Bell Bottom के बारे में, तो दोस्तों यह फिल्म बेस है 90s के ऊपर। इस फिल्म के अंदर 90s का लुक बताया गया है जो कि पोस्टर के अंदर साफ साफ झलकता हुआ नजर आ रहा है। और जिस पोस्टर के अंदर Akshay कुमार सर हो और फिर उस फिल्म का बजट ज्यादा ना हो, उसके अंदर कैसा हो सकता है। जी हां दोस्तों, Akshay कुमार सर को 2021 में इस फिल्म के लिए 100 करोड़ रुपए ऑफर करे गए हैं। तो दोस्तों जब Akshay सर को ही 100 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं तो फिल्म का बजट कितना हो सकता है। जी हां दोस्तों, अंदाजन अगर हम बात करें तो लगभग 400 करोड़ रुपए फिल्म का बजट रखा जाएगा। यानी कि दोस्तों फिल्म को दो पार्ट में बनाया जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फिल्म की कहानी बहुत इंटरेस्टेड होने वाली है और इस फिल्म की जो कहानी है वो किसी भी कहानी से मैच नहीं करती। जी हाँ, इस फिल्म के अंदर हमको दो नामों का खुलासा देखने के लिए मिला है, एक है Akshay कुमार सर और दूसरे है अनुपम खेर। यानी कि दोस्तों फिल्म के अंदर ट्विस्ट पे ट्विस्ट देखने के लिए मिलेंगे। और जिन लोगों को और जिन ऑडियंस को Akshay कुमार सर से यह उम्मीद थी और दोस्तों यह आशा थी कि Akshay कुमार सर हम सबके बीच में काफी जल्द मास ऑडियंस के लिए एक्शन फिल्म लेके आएंगे, तो दोस्तों आप बुरा ना मानिए क्योंकि 2020 में आपके लिए Akshay कुमार सर ने मास ऑडियंस के लिए लाइन लगा दी है एक्शन फिल्मों की। जी हां दोस्तों, अगर हम बात करें 2020 की तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर 2020 में Akshay कुमार सर की 3 फिल्में भी 200 करोड़ का आंकड़ा पार करती है तो यकीन मानिए कि 2021 में Akshay कुमार सर की यह फिल्में 600 करोड़ का आंकड़ा भी पार करेगी। जी हां, अगर हम बात करें 2020 में इनकी 4 फिल्में आ रही है, सूर्यवंशी, पृथ्वीराज चौहान, बच्चन पांडे और लक्ष्मी बॉम्ब। और दोस्तों 2020 में ही अनाउंसमेंट भी हो जाएगा कि शायद से Akshay कुमार सर क्रिस 3 के या फिर क्रिस 4 के विलन रहेंगे या फिर दोस्तों वो रहेंगे धूम 4 के एक्टर। वैसे दोस्तों आप इस चीज के लिए इंटरेस्टेड है या नहीं, हमें अपने ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही साथ में अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन के बारे में, Bell Bottom के बारे में, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फिल्म उस टाइम पर लगभग ओपनिंग ले सकती है 80 से 90 करोड़ रुपए की। वैसे दोस्तों ये एक क्रिटिक्स का दिया हुआ छोटा सा मुद्दा है। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या ये फिल्म इतनी ओपनिंग ले पाएगी या नहीं, हमें अपने ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, जब तक के लिए बढ़ते हैं हमारी अगली न्यूज की तरफ। जय हिंद, वंदे मातरम।